नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ICT academy में आप लोग का स्वागत है। आज फिर से हम आप लोग के लिए एक नया वीडियो लेके आया हूं। इस वीडियो में बात करेंगे आदित्य बिरला कैपिटल स्कॉलरशिप के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा स्कॉलरशिप है जिसमें क्लास वन से लेकर ट्वेल्थ तक का स्टूडेंट और अंडर ग्रेजुएशन कर रहे स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं। अंडर ग्रेजुएशन में जो प्रोफेशनल अंडर ग्रेजुएशन का कोर्स कर रहा है या फिर जनरल अंडर ग्रेजुएशन का कोर्स कर रहा है, सभी स्टूडेंट इसके लिए एलिजिबल है। पेमेंट का बात करता हूँ, कितना करके आप लोग को पेमेंट मिलेगा तो देख सकते हैं, जो स्टूडेंट क्लास वन से लेकर एट तक पढ़ाई कर रहे हैं उन सभी स्टूडेंट को लगभग चौबीस हज़ार रुपया का स्कॉलरशिप का अमाउंट है। जो नाइन से ट्वेल्व तक पढ़ाई करेंगे उन सभी स्टूडेंट को तीस हज़ार है। और जो प्रोफेशनल अंडर ग्रेजुएशन का कोर्स करेंगे उनको साठ हज़ार मिलेगा और फॉर जनरल अंडर ग्रेजुएशन का कोर्स करें उन स्टूडेंट लोग को छत्तीस हज़ार का स्कॉलरशिप मिलेगा। तो कौन स्टूडेंट एलिजिबल है, कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, आज इस वीडियो में हम आप लोगों को कंप्लीट डिटेल्स में बताने वाला हूं। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा, वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड ग्रुप में शेयर कीजिएगा। चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और एक बात बता दूं, अगर आप लोग टेलीग्राम यूज करते हैं तो हम लोग का टेलीग्राम के साथ जुड़े रहिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे दिया हूं, क्योंकि जो भी नया अपडेट आता है सबसे पहले टेलीग्राम पे लिंक भेजता हूं। चलिए अभी बात करते हैं आदित्य बिरला कैपिटल स्कॉलरशिप के बारे में। तो सबसे पहले इस वेबसाइट में आने के लिए आपको गूगल पे लिखना है स्कॉलरशिप हेल्प डॉट इन। देख सकते हैं यहाँ पर स्कॉलरशिप हेल्प डॉट इन लिख के जैसे इंटर करेंगे तो आपके सामने एक वेबसाइट ओपन होगा। देख सकते हैं scholarship help get all scholarship update and help portal. इसी वेबसाइट पे आपको चले जाना है। जैसे इस वेबसाइट को ओपन करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। देख सकते हैं get free scholarship update help portal. और फर्स्ट में ही अभी फिलहाल ये पोस्ट है आदित्य बिरला कोविड स्कॉलरशिप, कुछ दिन पुराना हो जाएगा तो पीछे यहाँ पर नीचे भी जा सकता है इस पोस्ट का। और मैं आप लोगों को डायरेक्ट लिंक भी वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। तो देख सकते हैं applicant studying in class one से लेकर ट्वेल्व तक उन सभी स्टूडेंट को क्लास वन से एट तक चौबीस हज़ार, नाइन टू ट्वेल्व तीस हज़ार करके पेमेंट मिलेगा। और यहाँ पर डॉक्यूमेंट का बात करता हूँ तो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट देख सकते हैं, photo of student, ID previous का मार्कशीट, आइडेंटिटी कार्ड प्रूफ और आप लोग का बैंक का पासबुक, इनकम सर्टिफिकेट का प्रूफ भी चाहिए। कोई ज़रूरी नहीं है, इनकम सर्टिफिकेट मैंडेटरी नहीं है। अप्लाई करने का लिंक आप लोग को यहीं पर मिलेगा जहां से आप अप्लाई करेंगे। लेकिन एक बात आप सभी को बता दूं कि जनरल मतलब ऑल स्टूडेंट एलिजिबल नहीं हो सकता है, कुछ ही स्टूडेंट इसके लिए एलिजिबल होंगे, क्योंकि ये जो स्कॉलरशिप है मैं आप लोग को यहाँ पर देख सकते हैं Aditya Birla capital Covid scholarship, मतलब इस स्कॉलरशिप में वही स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं जिनका फैमिली में कोई गार्जियन पेरेंट्स कोविड की वजह से, मतलब कोरोना की वजह से अगर किन्हीं गार्जियन को लॉस किए हैं, खोए हैं, वैसे ही स्टूडेंट इसको अप्लाई करेंगे। जो क्लास वन से लेकर अंडर ग्रेजुएशन का कोर्स कर रहे हैं, पोस्ट मतलब अंडर ग्रेजुएशन प्रोफेशनल या जनरल अंडर ग्रेजुएशन का कोर्स कर रहे हैं, वही स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं। क्योंकि इसमें एक डॉक्यूमेंट मांगा जा रहा है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर देखिए क्रिसिस डॉक्यूमेंट, ठीक है, क्रिसिस मतलब क्रिसिस पेंडेमिक डॉक्यूमेंट, यहाँ पर डेथ सर्टिफिकेट ऑफ पेरेंट्स और गार्जियन, मतलब बताया जा रहा है कि हॉस्पिटल का रिसिप्ट दीजिए या डॉक्टर का प्रेफरेंस दीजिए या फिर कोविड का टेस्ट सर्टिफिकेट या मेडिकल बिल या फिर कोविड मेडिकल हॉस्पिटल का कुछ एक प्रूफ चाहिए जिसमें स्टूडेंट का गार्जियन का इस तरह का प्रॉब्लम हुआ है, वही स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो आपके जान पहचान के है तो अगर आप जान रहे हैं कि है तो उसको ज़रूर इन्फॉर्म करेंगे, या फिर आप अगर एलिजिबल होते हैं तो आप भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने का लिंक यहाँ पर मिल जाएगा, जैसे अप्लाई नाउ में क्लिक करेंगे तो इस तरह का वेबसाइट ओपन हो जाएगा। फिर अगर क्लास वन से लेके नाइन देख सकते हैं नाइन टू ट्वेल्व है तो यहाँ पर अप्लाई करेंगे। अंडर ग्रेजुएशन कोर्स कर रहे हैं तो यहाँ से अप्लाई करेंगे, और वन से एट स्टूडेंट है तो यहाँ से अप्लाई करेंगे। तो आप लोग यहाँ पर आके अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई का बहुत सारा वीडियो पहले भी बना चुके हैं, इस वीडियो को देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन पे भी दे दूंगा। पहले आपको रजिस्टर करना है, रजिस्टर हो जाएगा, उसके बाद मोबाइल नंबर से आप लॉगिन करके फॉर्म को अप्लाई कर लेंगे, ठीक है। अधिक जानकारी के लिए वीडियो पर कमेंट कर दीजिए, और अप्लाई का फुल वीडियो अगर चाहिए तो इस वीडियो को देख लीजिएगा, अप्लाई का फुल प्रोसेस बताया हुआ। तो चलिए मिलते हैं आप दूसरे वीडियो पे।